नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नम्रता शर्मा। आम आदमी पार्टी उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ने का ऐलान कर चुकी है और यही वजह है कि ताबड़तोड़ आम आदमी पार्टी के नेताओं को UP में भेजा जा रहा है। आपको याद होगा हाल ही में मनीष सिसोदिया ने साफ तौर पर योगी आदित्यनाथ को चैलेंज दिया था, चुनौती दी थी कि आप दिल्ली के स्कूलों को और उत्तर प्रदेश के स्कूलों को कंपेयर कर लीजिए और मैं खुद उत्तर प्रदेश के स्कूलों का जायजा लेने के लिए आऊंगा। और वो एक तस्वीर पूरी निकलकर सामने आई थी कि जब मनीष सिसोदिया उत्तर प्रदेश पहुंचे थे तो फिर किस तरह के हालात नजर आए थे, किस तरह से आ, उनको विरोध का भी सामना करना पड़ा था और कुछ लोगों ने उनका समर्थन भी किया था। इन सब के बीच आम आदमी पार्टी के विधायक सोमनाथ भारती उत्तर प्रदेश के रायबरेली पहुंचे, लेकिन यहां पर उस वक्त माहौल बिगड़ गया जब सोमनाथ भारती समेत जितने भी उनके कार्यकर्ता थे उनके और पुलिस के बीच में झड़प हो गई और देखते ही देखते ये पूरा बवाल खड़ा हो गया। और देखा जाए तो सोमवार का दिन सोमनाथ भारती के लिए बहुत ज्यादा बुरा रहा क्योंकि पुलिस के साथ उनकी नोकझोंक हुई। और आपको याद होगा कुछ ही दिनों पहले उन्होंने एक बहुत ज्यादा विवादित टिप्पणी की थी, उसको लेकर तो वो ट्रोल हो ही रहे थे। जिस वक्त वो पुलिस से बहस कर रहे थे, वो और उनके नेता जिस वक्त नोकझोंक कर रहे थे, उस वक्त किसी ने सोमनाथ भारती के ऊपर स्याही फेंक दी थी। तो वो जो तस्वीर है जिसमें वो उनके ऊपर स्याही फेंकी हुई है वो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रही है। और इसी गहमा गहमी के बीच आम आदमी पार्टी के विधायक को वहां पर विरोध का सामना करना पड़ा। ये जो स्याही फेंकी गई है इसका अंदाजा लगाया जा रहा है कि शायद उस टिप्पणी से जो सोमनाथ भारती ने हाल ही में दी थी, जो नाराजगी है लोगों में वो देखने को मिल रही है। और विवादित बयान के मामले में ही सोमनाथ भारती को सोमवार को कोर्ट से बड़ा झटका लगा और उनको 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। जज पीके जयंत ने भारती की जमानत अर्जी पर सुनवाई के लिए 13 जनवरी की यानी कि आज की तारीख मुकर्रर की है। हालांकि जाहिर तौर पर सोमवार का दिन तो उनके लिए काफी खराब रहा क्योंकि एक तरफ स्याही फेंक दी गई, दूसरी तरफ पुलिस से नोकझोंक हो गई और तीसरी तरफ कोर्ट ने भी उनको न्यायिक हिरासत भेज दिया है। हालांकि अब 14 दिन वो इस Judicial Custody में ही रहेंगे या नहीं रहेंगे, इस जमानत अर्जी पर आज सुनवाई होनी है। देखना होगा कोर्ट उनको राहत देती है या फिर उनके लिए आफत बनती है। दूसरी तरफ सोशल मीडिया पर सोमनाथ भारती जबरदस्त तरीके से ट्रोल हो रहे हैं। उनकी विवादित टिप्पणी को लेकर उन पर कटाक्ष किया जा रहा है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को इसमें घेरा जा रहा है। बता दें आपको, सोमनाथ भारती ने अमेठी में एक विवादित बयान दिया था और उन्होंने कहा था कि उत्तर प्रदेश के अस्पतालों में कुत्ते के बच्चे पैदा हो रहे हैं। तो आप सोच सकते हैं इस तरह की टिप्पणी उन्होंने की थी, विवाद तो होना ही था। और फिर आप उत्तर प्रदेश के अस्पतालों की बात कर रही हैं और फिर आप उत्तर प्रदेश में ही आ रही हैं। दरअसल लोगों के जो सेंटिमेंट्स हैं उनका भी इन नेताओं को खासा ख्याल रखना होता है और अगर वो सेंटिमेंट्स ये ख्याल नहीं रख पाते हैं उनका, तो फिर इस तरह की चीजें निकलकर सामने आती हैं। सोशल मीडिया पर जबरदस्त तरीके से सोमनाथ भारती ट्रोल तो हो ही रहे हैं, साथ ही साथ आपकी गुंडा पार्टी ये हैशटैग ट्रेंड हो रहा है। तो कुल मिलाकर इस पूरी खबर को लेकर आप क्या सोचते हैं? कि आपको लगता है सोमनाथ भारती का ये जो बयान है ये आने वाले वक्त में UP में जो आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ने का ऐलान कर रही है ये उनके लिए घातक साबित हो सकता है? जो भी आपका मानना हो इस पूरी खबर को लेकर कमेंट करके हमें जरूर बताएं।